हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे एक ऐसी विधा के बारे में जिसके बारे में जानना सब चाहते हैं, जो इनहेरेंट भी हो सकती है, डेवलप भी की जा सकती है और सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी मार्केट में बहुत डिमांड है। स्पोर्ट्स कमेंट्री के बारे में। स्पोर्ट्स आज की डेट में बहुत बड़ी मार्केट है और स्पोर्ट्स कमेंटेटर्स के लिए इस मार्केट में बहुत डिमांड है। आप जो चैनल्स पर देखते हैं आपको लगता है सिर्फ खिलाड़ी ही कमेंट्री करते हैं, ऐसा नहीं है। खिलाड़ी कमेंट्री करते हैं लेकिन इसके अलावा बहुत सारी लोकल लीग्स होती हैं, लोकल टूर्नामेंट्स होते हैं, लोकल टीवी चैनल्स हैं जहां पर बहुत सारे स्पोर्ट्स इवेंट्स ब्रॉडकास्ट होते हैं, टेलीकास्ट होते हैं और इन सबको स्पोर्ट्स कमेंटेटर्स की जरूरत पड़ती है। तो अगर आप स्पोर्ट्स कमेंटेटर बनना चाहते हैं तो ये लेक्चर बिल्कुल भी किसी भी तरह से ना छोड़ें। क्या है commentary? A descriptive spoken account of an event or performance as it happens. किसी घटना या प्रदर्शन का वर्णनात्मक मौखिक यानी जबानी विवरण। जो कुछ आप देख रहे हैं उसके बारे में अपने शब्दों से देखने वाले को या सुनने वाले को एक उसके लिए पिक्चर क्रिएट करना, उसको बताना कि क्या हो रहा है। यहां पर यह ध्यान देना जरूरी है कि अगर आप रेडियो के लिए कर रहे हैं तो अलग तरीका होगा, अगर आप टीवी के लिए कर रहे हैं तो उसका अलग तरीका होगा। इस सब के बारे में भी हम बात करेंगे कि art and science sports commentary की क्या है, किस तरह से आप एक कमेंटेटर बन सकते हैं। कोई भी कमेंटेटर बनने के लिए, स्पोर्ट्स कमेंटेटर बनने के लिए सबसे जरूरी है कि आपको नॉलेज ऑफ द सब्जेक्ट हो, यानी विषय के बारे में आप पूरी अच्छी तरह से जानते हो। जैसे मैं पिछले लगभग 25 साल से क्रिकेट कमेंटेटर हूं। मैं क्रिकेट किसी लेवल पर बहुत खेला नहीं, लेकिन क्रिकेट के बारे में शुरू से मेरी बहुत रुचि थी। क्रिकेटर्स के बीच में रहा, क्रिकेट बहुत देखा, सुना, समझा। हर्षा भोगले विश्व के, कम से कम भारत के सबसे पॉपुलर कमेंटेटर हैं। वो एक लेवल तक क्रिकेट भी खेले, लेकिन वो टेस्ट क्रिकेट नहीं खेले, लेकिन क्या उससे उनकी एज कमेंटेटर काबिलियत कम होगी? नहीं होगी। तो इसलिए आप ये बिल्कुल ना सोचें कि अगर आपने क्रिकेट या जो भी स्पोर्ट में आप कमेंट्री करना चाहते हैं वो नहीं खेला है तो आप कमेंटेटर नहीं बन सकते हैं। एक कमेंटेटर होने के लिए जरूरी नहीं है कि आप बहुत अच्छे खिलाड़ी हों, और ये भी कोई जरूरी नहीं है कि बहुत अच्छा खिलाड़ी ही अच्छा कमेंटेटर हो। ये दोनों अलग-अलग विधाएं हैं। खेल को खेलना एक अलग स्किल है, खेल को डिस्क्राइब करना एक अलग स्किल है। तो आप बिल्कुल भी हताश ना हो। अगर आपने उस खेल को नहीं खेला है जिसमें आप कमेंटेटर बनना चाहते हैं तो सिर्फ अपनी नॉलेज को बढ़ाइए, उस गेम को समझिए। सिर्फ जैसे क्रिकेट की अगर बात करें तो यही जानना जरूरी नहीं है कि क्या फील्ड प्लेसमेंट्स होती हैं, किस तरह की बॉलिंग होती है, किस तरह की बैटिंग होती है। आप क्रिकेटर्स के दिमाग को समझने की कोशिश कीजिए। आप समझिए कि ये साइंस क्या है, क्रिकेट किस तरह से खेला जाता है, किस स्थिति में क्या रणनीति बनाई जाती है। जब आप उस लेवल पर जाकर क्रिकेट को समझेंगे तब आप एक अच्छे कमेंटेटर भी बन पाएंगे, क्योंकि जब आप कमेंट्री करेंगे तो आपने सिर्फ ये नहीं बताना है कि मैदान पर क्या हो रहा है। अगर आप मैदान पर जो हो रहा है उसको बता भी देंगे तो उसके साथ-साथ खिलाड़ियों के मन में क्या चल रहा है, क्या रणनीति हो सकती है इस मूव के पीछे, ये सब कुछ जो है, मान लीजिए एक तेज गेंदबाज जो है वो गेंदबाजी करने आ रहा है और कप्तान एक सिली पॉइंट या फॉरवर्ड शॉट लेग रखता है। अब अगर आपने क्रिकेट को अच्छे से समझा है तो आप अपने श्रोताओं को या दर्शकों को यह बता सकते हैं कि ऐसा लगता है कि गेंदबाज जो है वो बाउंसर मारने वाला है, बल्लेबाज को थोड़ा सा अचकचाने वाला है ताकि उसके बल्ले से गेंद लगकर आसपास ही गिरे और वहां पर दो कैचिंग पोजीशंस में खिलाड़ियों को खड़ा किया है। इस तरह से आपकी उस खेल की समझ आपकी कमेंट्री में जो वैल्यू एडिशन करेगी और आपको एक अच्छा कमेंटेटर बनने में मदद करेगी। इसलिए सबसे जरूरी है कमेंटेटर बनने के लिए कि अपने विषय के बारे में आप जितना ज्यादा पढ़ेंगे, जितना ज्यादा देखेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है। आज की डेट में तो आपके पास ऑनलाइन वीडियोस उपलब्ध हैं, आप उन वीडियोस को देखें, आप किताबें पढ़ें। किताबें पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर आप किसी भी खेल की कमेंट्री कर रहे हैं तो उस खेल के इतिहास को भी जानना जरूरी है। अगर आप फुटबॉल की कमेंट्री कर रहे हैं तो क्या आपको पता है कि भारत पहले एशिया खेलों में फुटबॉल का चैंपियन था, या भारत कब कब ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया या नहीं किया। हॉकी के कमेंटेटर हैं तो भारत ने हॉकी में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं, कितने पदक जीते हैं ओलंपिक्स में। ये सब जो इतिहास है या क्रिकेट है तो एक एक जो पुराने क्रिकेटर्स हैं उनके बारे में आप पढ़िए। उनके बारे में पढ़ने से आपको क्रिकेट की समझ और बढ़ेगी, खेल की समझ और बढ़ेगी। तो नॉलेज ऑफ द सब्जेक्ट जो है वो बेडरॉक है, वो सबसे बड़ी चीज है एक अच्छा कमेंटेटर बनने के लिए।
इसके अलावा आपको क्या-क्या स्किल्स चाहिए एक अच्छा कमेंटेटर बनने के लिए? कमांड ओवर लैंग्वेज, यानी भाषा पर आपका पूरी तरह से नियंत्रण होना चाहिए। अगर आप हिंदी के कमेंटेटर बनना चाहते हैं तो आप हिंदी को बहुत अच्छे से जानते हो। सिर्फ हिंदी के शब्दों को जानना जरूर महत्वपूर्ण नहीं है, उन शब्दों का इस्तेमाल कहाँ करना है, कैसे करना है, क्योंकि एक ही तरह के बहुत सारे शब्द हमें लगता है कि होते हैं, लेकिन उन सब शब्दों का इस्तेमाल अलग-अलग तरीके से किया जा सकता है। तो ये समझना, यूजेज जो है वो समझना बहुत जरूरी है। उसके बाद वैरायटी ऑफ एक्सप्रेशंस, आप एक ही चीज को अलग-अलग तरह से कह सकें। बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त, गजब, ये चार एक्सप्रेशन हो गए एक बहुत ही अच्छे खेल के लिए। तो इसी तरह से अलग-अलग एक्सप्रेशन आपके पास होने चाहिए अपनी कमेंट्री को बहुत सुंदर बनाने के लिए। एक बहुत बड़े कमेंटेटर थे, बहुत अच्छी कमेंट्री करते थे। एक बार बहुत अच्छी कमेंट्री करके जब घर गए तो अपनी वाइफ से उन्हें लगा कि बहुत शाबाशी मिलेगी, क्योंकि उनकी वाइफ उनकी सबसे बड़ी क्रिटिक थी। लेकिन वाइफ बहुत नाराज थी और उन्होंने पूछा कि क्या हुआ, तो आप इतनी नाराज क्यों हैं? बोले आज आपने अपनी कमेंट्री में एक ही शब्द आठ बार बोला। ये है प्रोफेशनलिज्म, ये है परफेक्शन की वो चाह कि जब हम एक ही एक्सप्रेशन को अलग-अलग तरीके से बोलें, जब हमारे पास वैरायटी ऑफ एक्सप्रेशन हो, शब्दों का भंडार हो, ये बहुत ही जरूरी है। कैसे आएगा शब्दों का भंडार? पढ़कर, सुनकर, देखकर। कभी भी पढ़ना ना छोड़ें। उसके बाद आपकी भाषा जो है वो आम बोलचाल की हो। जब आप पढ़ेंगे तो हो सकता है आप बहुत ही मुश्किल भाषा भी पढ़ें, वो भी जानना जरूरी है। कभी-कभी कभी एक दो शब्द डालना कहीं-कहीं पर मुश्किल, उससे थोड़ा सा अच्छा लगता है, सुनने वाले को लगता है कि वो एक जानकार की कमेंट्री सुन रहे हैं। लेकिन अगर आप लगातार अपनी पूरी कमेंट्री को बहुत क्लिष्ट शब्दों से, मुश्किल शब्दों से अगर करेंगे तो फिर समझने वाले को मुश्किल होगी। आपको अपनी ऑडियंस को पहचानना है। आपकी ऑडियंस कौन है? जो स्पोर्ट्स के चाहने वाले लोग हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि वो भाषा को जानने वाले हों, वो एक छोटे से गांव में भी हो सकते हैं, वो कस्बे में भी हो सकते हैं, बड़े शहर में भी हो सकते हैं, ऐसी जगह भी हो सकते हैं। अब आप हिंदी की कमेंट्री कर रहे हैं और कोई ऐसा व्यक्ति भी सुन रहा हो सकता है जो हिंदी बहुत अच्छे से ना जानता हो, लेकिन अगर आपकी भाषा बहुत ही आसान है तो उसके लिए भी आसान होगा। कोई बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति नहीं है, लेकिन अगर आपकी भाषा आसान है तो उसके लिए भी आसान होगा। उसके बाद उच्चारण, अगर आपका उच्चारण ठीक नहीं है, अगर ज, ज, ख, ख, ये उर्दू और हिंदी के शब्द जो हैं ये आपस में बहुत ज़्यादा मेल खाते हैं।
अब अगर आप यही कहते रहेंगे कि फूल, तो आप वाकई फूल ही कहलाएंगे। अगर आप फूल कहना चाहते हैं तो फूल ही कहें। बचपन में मैंने एक कविता की कंपटीशन में भाग लिया और मैंने जो कविता पढ़ी वो थी एक फूल की चाह, लेकिन तब मुझे किसी ने बताया नहीं था कि उसको फूल बोलते हैं और मैं कहता रहा एक फूल की चाह। तो जब फाइनल जजमेंट हुई तो जो जज थे उन्होंने कहा कि इस लड़के ने कविता बहुत ही भाव से पढ़ी, बहुत ही अच्छा इसका पढ़ने का तरीका था, लेकिन he was he is a fool because he did not know the difference between fool and फूल। तो उच्चारण जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपका उच्चारण खराब होगा, सुनने वाले का ध्यान भटकेगा, उसका आपके ऊपर से विश्वास हटेगा और फिर वो आपकी कमेंट्री नहीं सुनना चाहेगा। इसके अलावा जब बहुत अच्छा जो ब्रॉडकास्टर होता है उसको स्ट्रेस और पॉज, स्ट्रेस का मतलब है किस शब्द पर ज्यादा आपको ध्यान देना है, दबाव देना है। पॉज बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहते हैं कि एक पॉज जो है वो इतना कुछ कह सकता है जो कि शायद बहुत सारे शब्द ना कहें। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। मान लीजिए एक बल्लेबाज जो है वो एक स्ट्रोक खेलने की कोशिश कर रहा है और तीन गेंद पर बीट होने के बाद चौथी गेंद पर वो बहुत अच्छा स्ट्रोक लगाता है और आप कमेंट्री करते हैं और इस बार बल्ले और गेंद का मिलन हुआ और गेंद गई कवर बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। तो इस बार आपका स्ट्रेस किस पर था? इस बार पर, क्योंकि तीन बार बल्लेबाज फेल हो चुका था, चौथी बार में वो कामयाब हुआ वो स्ट्रोक खेलने में। तो आपका जो स्ट्रेस है उससे आपने अपनी कमेंट्री में वैल्यू एडिशन किया। और पॉज, पॉज बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये स्ट्रोक खेला, गेंद है हवा में, और उसके बाद ये जो एक और दो सेकंड का पॉज है ये आपके श्रोताओं की धड़कनें बढ़ा देगा। क्या हुआ, गेंद हवा में है, उस हवा में ही सुनने वालों का दिल भी अटका रहेगा, उनका ध्यान भी अटका रहेगा कि अभी गेंद नीचे आई तो छक्का हुआ, चौका हुआ या कैच हो गया, क्या हुआ। तो वो जो बहुत ही हल्का सा पॉज, पॉज भी कितना होना चाहिए ये महत्वपूर्ण है। इसलिए ये समझें कि कितना पॉज देना है जिससे कि एक्साइटमेंट बनी रहे लेकिन बोरियत ना आ जाए। तो स्ट्रेस और पॉज जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। मॉड्यूलेशन, मौके के हिसाब से अकॉर्डिंग टू ओकेजन आपकी मॉड्यूलेशन होनी चाहिए। आप अगर भारत में कमेंट्री कर रहे हैं तो इसका मतलब है आप भारतीय ऑडियंस के लिए कमेंट्री कर रहे हैं। वो भारतीय चाहे भारत में है या भारत के बाहर है। भारत की टीम अगर खेल रही है क्रिकेट और भारत का बल्लेबाज आउट होता है और आप कहते हैं और ये बल्लेबाज आउट हो गया, आपका मॉड्यूलेशन खराब है, क्योंकि जो ऑडियंस है वो भारत के बल्लेबाज के आउट होने पर दुखी होगी, खुश नहीं होगी। तो आपकी मॉड्यूलेशन भी उसी हिसाब से होनी चाहिए। जब आप डिस्क्राइब करते हैं कि एक गेंद बल्ले से लगने के बाद बाउंड्री के पास जा रही है, उसमें कितनी एक्साइटमेंट आप बिल्ड कर सकते हैं सिर्फ अपनी मॉड्यूलेशन से, है ना। तो मॉड्यूलेशन जो है, आवाज का जो ऊंचा जाना, नीचा जाना, स्वर, ये सब कुछ मॉड्यूलेशन का हिस्सा है। ये बहुत ध्यान रखना है। आपकी स्पीड बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप एक टेस्ट मैच की कमेंट्री कर रहे हैं, आप लगातार एक ही स्पीड पर कमेंट्री नहीं कर पाएंगे। तो जब धीमा क्रिकेट चल रहा है तब आप धीमी गति से कर रहे हैं, आपको उसमें एक्साइटमेंट बना के रखनी है, क्योंकि जब खेल थोड़ा सा बोरियत वाला होता है तब ये कमेंटेटर की जिम्मेदारी है कि वो उसको इंटरेस्टिंग बनाए रखे। तो आपको अपनी मॉड्यूलेशन से, अपने शब्दों से, अपने अनुभव से कमेंट्री को इंटरेस्टिंग बनाना है। लेकिन अगर आप उसमें जबरदस्ती एक्साइटमेंट आना चाहेंगे अपनी स्पीड से, तो फिर उसमें मजा नहीं आएगा। तो ये आपको ध्यान देना है कि स्पीड आपने कब बढ़ानी है। अगर हॉकी का मैच है, भारत का एक खिलाड़ी सेंटर से गेंद को लेकर जा रहा है विपक्षी टीम की तरफ और आप उस गेंद की स्पीड के साथ जा रहे हैं एज अ कमेंटेटर, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहां पर लॉन्ग पासेस चल रहे हैं और आपकी स्पीड ऐसे है जैसे आप दौड़ रहे हैं गेंद के साथ, और अगर स्पीड इतनी ज्यादा है कि सुनने वाले को समझ ही ना आए तो और मुश्किल हो जाएगी। उसके बाद understand the difference between presentation of an FM show, news reading, reporting and commentary. देखिए, ये हर जो कार्यक्रम है इसको पेश करने का तरीका अलग है। एफएम पर जब आप कार्यक्रम करेंगे आपके बोलने का तरीका दूसरा होगा, आप बहुत इनफॉर्मल होंगे। जब आप समाचार पढ़ रहे हैं तो बहुत ही फॉर्मल होंगे। जब आप रिपोर्ट कर रहे हैं तो बहुत संक्षिप्त होंगे। जब कमेंट्री कर रहे हैं तो आपको शब्दों से पूरी एक चित्र खींचना है, आपको ये ध्यान रखना है। और आपको भावनाओं के साथ जो सुनने वाले हैं उनकी भावनाओं को जागृत करना है, उनमें वो भावनाएं लानी है, उनमें वो भाव लाना है जो उस खेल के साथ चल रहा है। और सबसे बड़ी बात है एक कमेंटेटर होने के लिए कि अपना स्टाइल डेवलप करें। अगर आपको कोई कमेंटेटर बहुत पसंद भी है तो उसको कॉपी ना करें, उससे ये सीखें कि वो कितनी अच्छी कमेंट्री करते हैं, वो कैसे भाषा का प्रयोग करते हैं, वो कैसे एक्सप्रेशन चेंज करते हैं। जो बेसिक्स हैं उनसे सीखें, लेकिन उनके स्टाइल को ना पकड़ें। अगर आप में और उनमें कोई फर्क ही नहीं होगा तो आपको कौन जानेगा और आपको कोई क्यों लेगा? फिर उन्हीं को ले लेंगे जो ओरिजिनल है। कोई भी कॉपी को क्यों लेगा? तो आप किसी को कॉपी ना करें, आप उनसे सीखें और अपना स्टाइल डेवलप करें। एक अच्छा कमेंटेटर होने के लिए रिसर्च करना बहुत जरूरी है।
जब आप एक मैच की कमेंट्री करने जाते हैं, आज 20 साल से ज़्यादा हो गए मुझे कमेंट्री करते हुए, लेकिन फिर भी जब मैं किसी भी मैच की कमेंट्री के लिए जाता हूं, हमारे पास स्टैटिस्टिशियंस होते हैं, लेकिन मैं अपनी रिसर्च करके जाता हूं। मैं पूरा एक एक खिलाड़ी के बारे में अपनी रिसर्च करके जाता हूं, अपने नोट्स बनाकर लेके जाता हूं, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। आपके पास बहुत सारा बैकग्राउंड मटेरियल होना चाहिए, आपके पास बहुत ज़्यादा मटेरियल तैयार होना चाहिए। एक तो जब आप उसको पढ़ेंगे तो कमेंट्री में उसको जगह जगह पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि कमेंट्री की खूबसूरती बढ़ा देगा। दूसरी बात यह भी है कि कभी ऐसी भी एक्सीजेंसी हो जाती है कि सामने कोई एक्शन नहीं हो रहा है। मान लीजिए कोई खिलाड़ी जो है वो घायल हो गया, अब वहां पर खिलाड़ी का उपचार चल रहा है, लेकिन आपको कमेंट्री करनी है, अब उसमें पांच सात मिनट लग सकते हैं। तो अगर आपके पास बहुत अच्छे से आपने रिसर्च नहीं कर रखी है तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। मैं टेनिस की कमेंट्री कर रहा था, सर्दियों के दिन थे, और टेनिस की कमेंट्री जो नेशनल चैंपियनशिप थी उसकी हम कमेंट्री करने वाले थे। जैसे ही खिलाड़ी आते थे कोर्ट के ऊपर और ओस गिरनी शुरू हो जाती थी, खिलाड़ी वापस जाते थे, ओस बंद होती थी तो कोर्ट को साफ किया जाता था, फिर खिलाड़ी आए, फिर से ओस गिरनी शुरू हो गई, और ये सिलसिला एक घंटे से ऊपर चला। मैं और मेरे साथ में जो अंग्रेजी कमेंटेटर थे, हम लोगों ने एक घंटा बातचीत की, और अगर तैयारी उस तरह से नहीं होती तो सोचिए कैसे हम एक घंटा निकालते। लेकिन हम लोगों ने टेनिस की बेसिक स्किल से लेकर भारत का डेविस कप में प्रदर्शन, टेनिस कोर्ट कैसे होते हैं, टेनिस बॉल क्या होती है, क्या साइंस है, सब कुछ डिस्कस किया, क्योंकि दोनों कमेंटेटर्स ने अच्छी रिसर्च कर रखी थी, अच्छी तैयारी कर रखी थी। तो एक ये मत सोचिए कि आप इस मैच की कमेंट्री कर रहे हैं तो सिर्फ इस बारे में रिसर्च करनी है। रिसर्च को उसका दायरा बढ़ाइए, पूरी रिसर्च कीजिए और हमेशा एक्सीजेंसीज के लिए तैयार रहिए। जैसे मैंने आपको बताया मैच शुरू होने में देरी हो रही थी, तो उसमें हमने एक घंटे तक लगातार कमेंट्री की, बातचीत की। उसके अलावा मान लीजिए आपका को कमेंटेटर जो है वो बीमार हो जाएं या वो नए हैं और नर्वस हो जाएं, तो आप क्या करेंगे? आपको वो अपने आप को मानसिक रूप से तैयार रखना है कि अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो हो सकता है कि मुझे ही लगातार कमेंट्री करने पड़े। जब मैंने पहली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट कमेंट्री की, मेरे जो इंग्लिश कमेंटेटर थे उनकी तबीयत खराब हो गई। आप मानेंगे नहीं, लेकिन मैंने एक वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट की अकेले कमेंट्री की, जिसका मतलब है लगभग आठ घंटे लगातार बोला मैं। बीच बीच में ये था कि क्योंकि प्रोड्यूसर के भी कुछ कर नहीं सकते हैं, आप उसी वक्त कमेंटेटर तो कहीं से ला नहीं सकते हैं अगर किसी की तबीयत खराब हो जाए, तो ये होता है कि आप चलो किसी पत्रकार को ले आए, किसी पास्ट खिलाड़ी को ले आए, जिन्होंने बीच बीच में आपको सांस लेने की मोहलत दे दी, जगह दे दी। लेकिन आप आठ घंटे, क्योंकि साढ़े तीन साढ़े तीन घंटे का कहते हैं, एक एक सेशन होता है, लेकिन वो बढ़ जाता है और उसके अलावा बीच में भी सब है, तो साढ़े सात आठ घंटे की कमेंट्री होती है लगभग एक वन डे की, और उसमें पूरा एक्शन डिस्क्राइब करना अकेले ही कितना मुश्किल है। लेकिन वर्षों के अभ्यास से मैं तैयार था ऐसी किसी एक्सीजेंसी के लिए कि अगर कभी ऐसा हो जाए तो क्या करेंगे, क्या करेंगे। आपको पता है कि आपकी जो लंग पावर है, जो आपके फेफड़े हैं, उसमें जो जान है उसको बनाए रखना है और आपको अपने स्टेमिना को बनाए रखना है। आप बहुत जल्दी अपनी स्पीड नहीं बढ़ाएंगे, बहुत जल्दी अपनी सांस नहीं फुलाएंगे। जब आपको पता है कि आपको साढ़े सात घंटे कमेंट्री करनी है तो आप उसी तरह से अपने स्टेमिना को कंजर्व करेंगे, इस्तेमाल करेंगे और सिर्फ कागजों पर डिपेंड ना करें। Don't depend on papers only, read and memorise as much as you can. मेरे पास जब मैं कोई भी कमेंट्री करता हूं, कम से कम तीस पेपर्स की तैयारी होती है, तीस, थर्टी, लेकिन मेरे सामने मुश्किल से दो या तीन पेपर्स होते हैं और जो बाकी पेपर्स हैं मैं कोशिश करता हूं कि उनको दो से तीन बार पढ़ूं। और जनरली ऐसा होता है कि जब हम कोई ऐसी चीज बात कर रहे हैं जो कि उन पेपर्स में थी, वो जानकारी याद आ जाती है। ये अभ्यास से आता है कि आपके जैसे होता है ना कंप्यूटर में कि आपने फाइल्स बनाई और जब जरूरत पड़ी तब आप उन फाइल्स को खोल सकें। इसी तरह से आपके ब्रेन से ज्यादा बड़ा और अच्छा कंप्यूटर कोई है नहीं, लेकिन उसको ट्रेन करना पड़ता है कि कब कौन सी फाइल खोलनी है इंफॉर्मेशन की, ताकि वो आपको बता सकें कि ये जो है करना है। इसके अलावा आपने जो कुछ भी तैयारी की है वो अपने आप को मेल कर लें, अपने आप को ईमेल कर लें आप, क्योंकि अब मान लीजिए आप दिल्ली से बॉम्बे जा रहे हैं, आपने तैयारी की, यहां पर प्रिंट आउट निकाले, पूरी तैयारी की, और जब आप बॉम्बे पहुंचे किसी तरह से आपके कागज खो गए, तो अब आपने जो रिसर्च की थी, जो तैयारी की थी, वो सारी वेस्ट हो गई। तो लेकिन अगर आपने खुद को ईमेल किया हुआ है तो आप वहां जाकर भी अपनी ईमेल को एक्सेस कर सकते हैं और प्रिंट आउट ले सकते हैं। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको याद रखिएगा कि अपने आप को, अपनी रिसर्च जो है वो हमेशा डिजिटली अवेलेबल करवाइए। कहीं पर भी हो आप, अगर आप प्रिंट आउट भी नहीं ले पाए तो आप फोन पर ही खोल सकते हैं, लेकिन अपने आप को डिजिटल एक्सेस दीजिए उस रिसर्च की। इसके अलावा अगर कोई नेशनल कैलामिटी हो जाए, किसी बड़े डिग्निटरी की डेथ हो जाए, कोई नेचुरल डिजास्टर हो जाए, तो आप क्या करेंगे? अगर वो इवेंट कैंसिल हो गया तो आप कैसे बताएंगे? वो भाषा आपको पता होनी चाहिए, उसकी तैयारी होनी चाहिए कि अगर इवेंट कैंसिल हो गया, कमेंट्री शुरू हो गई, कमेंट्री चल रही है, इवेंट चल रहा है और उस कैलामिटी की वजह से या किसी भी दुखदाई खबर की वजह से जो है वो इवेंट को उसी वक्त बंद कर दिया गया। तो आप किस तरह से अपने सुनने वालों को, देखने वालों को बताएंगे कि ये जो इवेंट है क्यों कैंसिल हुआ या क्यों बंद कर दिया गया और अब ये कब होगा, कहाँ होगा या होगा या नहीं होगा। तो इसकी भी तैयारी रखिए कि अगर ऐसा हो जाए तो आप क्या करेंगे। उसके बाद जब आप खेल के मैदान पर पहुंचते हैं, प्रिपरेशन ऑन द वेन्यू, ये खेल के मैदान पर पहुंचने की जो तैयारी है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। जब आप वहां जाते हैं तो वहां पर आप ऑफिशियल मटेरियल लीजिए। जो कोई भी जब खेल हो रहा होता है तो वहां पर एक ऑफिशियल डेस्क होता है जहां पर जानकारी उपलब्ध करवाई जाती है। वो लोग कभी-कभी बुकलेट भी देते हैं। मान लीजिए आप सुब्रतो कप फुटबॉल टूर्नामेंट की कमेंट्री करने गए तो वहां पर ऑफिशियल डेस्क पर आपको सुब्रतो कप के बारे में पूरी एक शायद मैगजीन मिले, जब से सुब्रतो कप फुटबॉल शुरू हुआ, पहला किसने जीता और विनर्स के नाम दे रखे हैं, आपने भी तैयारी कर रखी है, लेकिन हो सकता है कि आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है वो सही ना हो, लेकिन जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है वो सही होगी, ये बिल्कुल आप मान लीजिए, इसको कोई नहीं नकार सकता। और अगर आप ऑफिशियली मिली हुई जानकारी देते भी हैं और अगर उसमें कोई गलती है तो कम से कम कोई आपको नहीं कहेगा कि आपने गलत जानकारी दी। तो जो ऑफिशियल मटेरियल वहां मिल रहा है उसको ले लीजिए। जितनी ज्यादा से ज्यादा जानकारी आप ऑर्गेनाइजर्स से ले सकते हैं लीजिए। आप वेन्यू पर गए, आप मान लीजिए दिल्ली के अंबेडकर स्टेडियम में आ, मैच हो रहा है, लेकिन आप दिल्ली से बाहर के हैं, आप अंबेडकर स्टेडियम के बारे में नहीं जानते हैं, तो वहां पर जाके ऐसा कोई व्यक्ति ढूंढिए जो आपको अंबेडकर स्टेडियम के बारे में बताए, जो टीमों के बारे में बताए, दिल्ली के मौसम के बारे में बताए, क्या फुटबॉल की स्थिति है। तो जितनी ज्यादा जानकारी आप ऑर्गेनाइजर से ले सकते हैं कोशिश कीजिए उसको लेने की। और जरूर एक बार जो है वेन्यू पर जाइए पहले ही कमेंट्री से। सो ये जो है अभी तक हमने जाना कि क्या-क्या तैयारी आपको करनी है एक कमेंटेटर के तौर पर, क्या-क्या स्किल आपको चाहिए। इसके आगे एक कमेंटेटर को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये हम आपको बताएंगे अब से थोड़ी ही देर में इसी लेक्चर के दूसरे भाग में।